Hello, ask PS video में आपका स्वागत है। आपको export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, उसका भी आंसर मैं वीडियो के माध्यम से जरूर से दूंगा। यहाँ पे राहुल पटेल का कमेंट आया है कि sir CHA custom house agent कितना फीस लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा CHA custom house agent की फी के बारे में। देखिए CHA है क्या, Custom house agent, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं CHA। तो वो उसका जो काम है, CHA का काम है, वो है कस्टम क्लियरेंस करना। यहाँ पे export import में मेनली थ्री पार्टी आती है, transporter, CHA and freight forwarder. तो ट्रांसपोर्टर जो हमारा गुड्स को, हमारा जो गुड्स है उसको हमारी फैक्ट्री से पोर्ट तक या हमारी फैक्ट्री से आईसीडी तक ले जाएंगे, तो आईसीडी तक ले जाएंगे। उसके बाद आईसीडी या पोर्ट में जो भी काम होता है वो CHA करते हैं, Custom house agent करते हैं, जिसमें मेन काम होता है शिपिंग बिल फाइल करना और कार्गो को कस्टम क्लियरेंस करना। तो ये पूरा जो काम है CHA का होता है। उसके बाद जो है हमारा कंटेनर जो है शिप में जाता है, उसका वो काम है फ्रेट फॉरवर्डर का। तो इंडिया में आपको बता दूं ये तीनों सर्विस एक ही लोग देते हैं, मतलब लॉजिस्टिक वाला भी तीनों सर्विस देता है, फिर CHA भी तीनों सर्विस देता है। मतलब CHA होगा वो आपको ट्रांसपोर्ट करके भी देगा, कस्टम क्लियरेंस करके भी देगा और फ्रेट फॉरवर्डिंग करके भी देगा। और जो कोई बड़ी शिपिंग लाइन है तो डायरेक्ट वो वो क्या फ्रेट फॉरवर्डिंग भी करके देंगे आपको, शिपिंग लाइन वो कोई CHA को हायर करके वो लोग आपको कस्टम क्लियरेंस भी करके देंगे और वो आपको ट्रांसपोर्टर भी, transportation भी करके देंगे। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तब CHA का क्या रोल है? CHA का मेन रोल है कस्टम क्लियरेंस करना, बट CHA क्या उसकी सर्विस को एक्सटेंड करते हैं। तो हमको सारा one CHA is one stop solution in export import. तो क्या करते हैं, आपको लोकल transportation करके देंगे, आपको बेसिक कोई डॉक्यूमेंट चाहिए, जैसे कि आपको फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट चाहिए, आपको फुमिगेशन सर्टिफिकेट चाहिए तो भी CHA करके देते हैं, फाइटो भी CHA करके देते हैं। इंश्योरेंस, इंश्योरेंस आप खुद डायरेक्ट भी करवा सकते हो और CHA करके देते हैं, तो ये भी CHA करके देते हैं। और कोई आपको स्पेशल कोई सर्टिफिकेट चाहिए, पोल्यूशन बोर्ड या कोई परमिशन चाहिए कहीं से, तो वो क्या करते हैं, सर्विस जो है वो देते हैं और आपको सर्टिफिकेट निकाल के देंगे। तो ये जो है ये काम करके देंगे, मतलब डॉक्यूमेंटेशन का काम CHA करके देगा आपको। फिर लॉजिस्टिक, कि मुझे समझो मैं रेगुलर Export करता हूँ तो मुझे लाइक वेयरहाउस से Export करना है, तो मैं CHA को, को बोलता हूँ कि भाई मेरे को ये वेयरहाउस जो है यहाँ से मेरे को करना है, तो यहाँ पे क्या परमिशन आता है, परमिशन भी एक फैक्ट्री सीलिंग का परमिशन आता है जिसमें फैक्ट्री में आप कंटेनर को सील कर सकते हो। दूसरा आता है फैक्ट्री स्टफिंग, तो अनसील कंटेनर फैक्ट्री पे लाओ, फैक्ट्री में स्टफ करो, फिर उसको आईसीडी में या पोर्ट में ले जाके उसका कस्टम क्लियरेंस करके उसको सील करना होता है, कस्टम कस्टम का सील आईसीडी पोर्ट में लगेगा। तो ये जो है वो भी CHA करके देते हैं। और फिर उसके बाद जो है शिपिंग बिल फाइल कर फाइल करके कस्टम क्लियरेंस करके देते हैं। इसके बाद CHA freight मतलब कंटेनर बुकिंग भी करके देंगे, मतलब फ्रेट फॉरवर्डिंग भी करके देंगे और मरीन इंश्योरेंस चाहिए तो वो भी लेके देंगे। तो पूरा जो काम है CHA करते हैं। अब वो फीस क्या चार्ज करते हैं, ऑफिशियली आपको बताऊं CHA का जो फीस होता है वो like depends on CHA two thousand to five thousand to ten thousand, जो कस्टम क्लियरेंस का उसका ऑफिशियल चार्जेस होता है। कितना, टू थाउजेंड से लेके five thousand to ten thousand, depend on the port, depend on the ICD, depend on the area, demand and supply, competition.
तो 2000 से लेके 5000, 10000 तक CHA का ऑफिशियल फी होता है। उसके बाद जो CHA किसमें कमाते हैं, लॉजिस्टिक्स में कमाते हैं। मतलब हमारी फैक्ट्री से जो लाइक ट्रक वो भेजेंगे तो उसमें भी वो कमा सकते हैं। और उसके बाद फ्रेट फॉरवर्डिंग में कंटेनर बुकिंग करेंगे उसमें भी वो कमाते हैं। जैसे कि शिपिंग लाइन ने उसको दिया है वन थाउजेंड का कंटेनर, वन थाउजेंड रुपीज जो उसका फ्रेट लगेगा, तो CHA आपको ग्यारह सौ बारह सौ भी दे सकता है। जिससे बुकिंग करो, मतलब एक custom house agent आपको ग्यारह सौ बारह सौ दे सकता है, वहां पे कमाते हैं। और कोई उससे कोई आप एक्स्ट्रा सर्विस लेते हो तो भी वो लोग मतलब उसका चार्जेस रख के आपको आपको जो है लाइक रेट्स देंगे। तो मेनली जो CHA क्या चार्जेस लेते हो डिपेंड रहता है कि आप क्या क्या सर्विस लेते हो। बाकी ऑफिशियल उसका two to five thousand charges रहता है, डिपेंड्स ऑन पोर्ट। मैंने पहले बता दिया, डिपेंड रहता है पूरा, कोई फिक्स चार्जेस नहीं है, बट इतने चार्जेस रहते हैं। बाकी जब जो है सर्विस के चार्जेस बोले कस्टम लाइक कस्टम क्लीयरेंस का तो उसका ऑफिशियल चार्ज है, बाकी transportation का बिल बना के आपको देगा, फिर ये कोई कॉन्कर का कोई भी होगा तो वो आपको पूरा चार्जेस लेगा। तो CHA ऑफिशियली जो है two thousand to five thousand लेते हैं, बाकी अलग अलग सर्विस के जो भी उसके चार्जेस होते हैं वो लेते हैं। तो Custom house agent जो है mainly two to five thousand charges लेते हैं। फिर वो मैंने बताया कौन सी कौन सी सर्विस देते हैं उस हिसाब से डिपेंड है। तो इस हिसाब से पूरा CHA custom house agent work करते हैं। आपको export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप यहाँ पे नीचे कमेंट कीजिए, हैशटैग आस्क पी एस करके, मैं उसका भी वीडियो के माध्यम से आपको आंसर दूंगा। And thank you very much for watching this video. Video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रैक्टिकली आप एक गुजराती बिजनेसमैन से बिजनेस सीखना चाहते हो तो मेरा ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हो। Thank you.